हेलो दोस्तों, मैं धीरेन स्वागत करता हूं आपका Exam Study With Sangeeta में। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं करंट अफेयर 2021 से एक मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक की। आज हम बात करेंगे important Days and theme से बनने वाले 110 प्लस क्वेश्चन की। दोस्तों जनवरी से अक्टूबर 2021 तक ये वीडियो अपडेटेड है, जो कि आपकी सभी प्रकार की प्रतियोगिता परीक्षाओं के लिए इंपॉर्टेंट रहेगा, जहां पर करंट अफेयर एक मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक बनता है, चाहे वो रेलवे का एग्जाम हो, एसएससी के एग्जाम हो या फिर किसी स्टेट लेवल का एग्जाम। दोस्तों ये वीडियो आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेगी, इस वीडियो को एंड तक पूरा जरूर देखिएगा। यदि आपको ये वीडियो अच्छा लगे, हेल्पफुल लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। और यदि अब तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, जिससे कि आपको मेरे आने वाले नए वीडियो का नोटिफिकेशन टाइम पर मिलता रहे। तो चलिए हम अपनी क्लास शुरू करते हैं। अंतर्राष्ट्रीय वृद्ध जन दिवस, तो दोस्तों ध्यान रखिएगा, इसको मनाया जाता है हर साल 1 अक्टूबर को, और 2021 में इसका थीम रहा है सभी उम्र के लिए डिजिटल इक्विटी। ठीक है, digital equity for all age. अब ध्यान रखिएगा, वृद्ध व्यक्तियों का अंतर्राष्ट्रीय दिवस हर साल 1 अक्टूबर को विश्व स्तर पर मनाया जाता है। इस दिन का उद्देश्य बुजुर्गों को प्रभावित करने वाले मुद्दों जैसे कि बुढ़ापा और बड़े दुर्व्यवहार के बारे में जागरूकता बढ़ाना इसका उद्देश्य है। अगला देखते हैं राष्ट्रीय वन्य जीव सप्ताह। राष्ट्रीय वन्य जीव सप्ताह ये कब मनाया गया? तो दोस्तों ये मनाया गया 2 से 8 अक्टूबर के बीच। ठीक है, 2 से 8 अक्टूबर के बीच मनाया गया राष्ट्रीय वन्यजीव सप्ताह, यानी कि नेशनल वाइल्ड लाइफ वीक। और इसका थीम रहा है, देखिए यहाँ पर मैंने हिंदी मीडियम और इंग्लिश मीडियम दोनों तरह के बच्चों के लिए लिख रखे हैं थीम्स, हिंदी में भी इंग्लिश में भी। तो इसका थीम रहा वन और आजीविका, आजीविका लोगों और ग्रह को बनाए रखना। ठीक है, ध्यान रखिएगा, वन और आजीविका लोगों और ग्रह को बनाए रखना। भारत के वनस्पति और जीवों की रक्षा एवं संरक्षण के उद्देश्य से 2 से 8 अक्टूबर के बीच पूरे भारत में प्रतिवर्ष राष्ट्रीय वन्यजीव सप्ताह मनाया जाता है। नेक्स्ट देखते हैं विश्व अंतरिक्ष सप्ताह यानी कि वर्ल्ड स्पेस वीक। तो ये मनाया गया 4 से 10 अक्टूबर के बीच और इसका थीम रहा है अंतरिक्ष में महिलाएं यानी कि women in space. Women in space. विश्व अंतरिक्ष सप्ताह कब मनाया गया? 4 से 10 अक्टूबर के बीच और इसका थीम रहा है अंतरिक्ष में महिलाएं।
अगला देखते हैं विश्व पर्यावास दिवस। देखिए पर्यावरण मत समझिएगा इसको, यह है विश्व पर्यावास दिवस और इसको मनाया जाता है अक्टूबर के पहले सोमवार को। ध्यान रखिएगा, अक्टूबर के पहले सोमवार को मनाया जाता है और इस वर्ष यानी कि 2021 में से मनाया गया है 4 अक्टूबर को। और इसका थीम रहा कार्बन मुक्त दुनिया के लिए शहरी कार्रवाई में तेजी लाना। ठीक है, अब ध्यान से सुनिए, संयुक्त राष्ट्र ने अक्टूबर के पहले सोमवार को विश्व पर्यावास दिवस के रूप में नामित किया है। 2021 में विश्व पर्यावास दिवस 4 अक्टूबर को मनाया गया। हमारे कस्बों और शहरों की स्थिति पर प्रकाश डालने के लिए और सभी के लिए पर्याप्त आश्रय के मूल अधिकारों पर प्रकाश डालने के लिए दुनिया भर में हर साल इस दिवस को मनाया जाता है। बात करते हैं विश्व शिक्षक दिवस की, यानी कि वर्ल्ड टीचर्स डे। तो ये मनाया जाता है 5 अक्टूबर को प्रत्येक वर्ष। ठीक है, और इसका थीम रहा 2021 का शिक्षा में सुधार के केंद्र में शिक्षक, शिक्षा सुधार के केंद्र में शिक्षक। ठीक है, इंग्लिश में देखें teachers at the heart of education recovery. कब मनाया जाता है? 5 अक्टूबर को इसको मनाया जाता है विश्व स्तर पर। अगला है विश्व अंडा दिवस यानी कि वर्ल्ड एग डे। ध्यान रखिएगा, अक्टूबर महीने के दूसरे शुक्रवार यानी कि फ्राइडे को इसको मनाया जाता है और 2021 में से मनाया गया 8 अक्टूबर को। और इसका थीम रहा है सभी के लिए अंडे, प्रकृति का संपूर्ण पैकेज, यानी कि egg for all, nature's perfect package. विश्व डाक दिवस, देखिए ये विश्व डाक दिवस है, इसको राष्ट्रीय डाक दिवस मत समझिएगा। ठीक है, विश्व डाक दिवस यानी कि वर्ल्ड पोस्ट डे कब मनाते हैं इसको? तो 9 अक्टूबर को मनाया जाता है प्रतिवर्ष। अब इसका थीम रहा है 2021 का, 2021 में विश्व डाक दिवस का थीम रहा है innovate to recover, innovate to recover. देखिए विश्व डाक दिवस का उद्देश्य लोगों और व्यवसायों के दैनिक जीवन में डाक क्षेत्र की भूमिका को जागरूक करता है, यानी कि जागरूकता को पैदा करता है। अगला देखते हैं मृत्युदंड के खिलाफ विश्व दिवस। मृत्युदंड के खिलाफ विश्व दिवस कब मनाया गया? तो इसको प्रति वर्ष दोस्तों 10 अक्टूबर को मनाया जाता है और 2021 में इसका थीम रहा महिलाओं को मौत की सजा एक अदृश्य वास्तविकता। क्या रहा इसका थीम? महिलाओं को मौत की सजा एक अदृश्य वास्तविकता। अच्छा, मृत्युदंड के खिलाफ विश्व दिवस, इसका उद्देश्य क्या है? तो देखिए यह मृत्युदंड के उन्मूलन की वकालत करने और उन परिस्थितियों और परिस्थितियों के बारे में जागरूकता बढ़ाने का एक दिन है जो कैदियों को मौत की सजा से प्रभावित करती है। विश्व मानसिक स्वास्थ्य दिवस, विश्व मानसिक स्वास्थ्य दिवस कब मनाया जाता है? तो इसको मनाया जाता है 10 अक्टूबर को और 2021 में इसका थीम रहा एक असमान दुनिया में मानसिक स्वास्थ्य, एक असमान दुनिया में मानसिक स्वास्थ्य, यानी कि mental health in a an unequal world.
अगला देखते हैं अंतर्राष्ट्रीय बालिका दिवस। देखिए दोस्तों, अंतर्राष्ट्रीय बालिका दिवस जिसे बालिका का दिन या फिर अंतर्राष्ट्रीय बालिका दिन भी कहा जाता है, इसे 2012 से प्रतिवर्ष 11 अक्टूबर को मनाया जाता है और 2021 में इसका थीम रहा है डिजिटल पीढ़ी हमारी पीढ़ी, डिजिटल पीढ़ी हमारी पीढ़ी। विश्व गठिया दिवस, विश्व गठिया दिवस तो याद रखिएगा, विश्व गठिया दिवस इसको हर साल 12 अक्टूबर को मनाया जाता है। गठिया के बारे में जागरूकता बढ़ाने के लिए मनाया जाता है। दोस्तों क्या है ये? तो गठिया एक उत्तेजक स्थिति है जो जोड़ों में दर्द और जकड़न का कारण बनती है, जो बढ़ती उम्र के साथ खराब होती जाती है। अब इसका थीम 2021 में रहा है देरी ना करें आज ही जुड़ें, टाइम टू वर्क। ठीक है, देरी ना करें आज ही जुड़ें, टाइम टू वर्क। अगला देखते हैं अंतर्राष्ट्रीय आपदा न्यूनीकरण दिवस। अंतर्राष्ट्रीय आपदा न्यूनीकरण दिवस कब मनाया जाता है? तो इसको 13 अक्टूबर को मनाया जाता है। ठीक है, 13 अक्टूबर को। और 2021 का इसका थीम रहा है विकासशील देशों के लिए उनके आपदा जोखिम और आपदा नुकसान को कम करने के लिए अंतर्राष्ट्रीय सहयोग। संयुक्त राष्ट्र द्वारा इसको मनाया जाता है, इस बात को ध्यान रखिएगा। विश्व मानक दिवस यानी कि वर्ल्ड स्टैंडर्ड डे कब मनाया जाता है? तो हर साल इसको 14 अक्टूबर को मनाया जाता है विश्व स्तर पर। और 2021 में इसका थीम रहा है सतत विकास लक्ष्यों के लिए मानक, एक बेहतर दुनिया के लिए साझा दृष्टिकोण। इस दिन का उद्देश्य उपभोक्ताओं, नियामकों और उद्योग के बीच वैश्विक अर्थव्यवस्था में मानकीकरण के महत्व के बारे में जागरूकता बढ़ाना है। अगला देखते हैं, इंपॉर्टेंट रहेगा अंतर्राष्ट्रीय ई कचरा दिवस, इंटरनेशनल ई वेस्ट डे कब मनाते हैं? तो इसको भी 14 अक्टूबर को मनाया जाता है। ठीक है, और इसका यानी कि 2021 का IEWD international e waste day के लिए विषय रहा है यानी कि थीम रहा है उपभोक्ता परिपत्र अर्थव्यवस्था की कुंजी है। क्या रहा? उपभोक्ता परिपत्र अर्थव्यवस्था की कुंजी है। विश्व खाद्य दिवस इंपॉर्टेंट रहता है दोस्तों, वर्ल्ड फूड डे, तो इसको हर साल 16 अक्टूबर को दुनिया भर में हमारे जीवन काल से भूख मिटाने के लिए मनाया जाता है। ठीक है, और 2021 में इसका थीम रहा है एक स्वस्थ कल के लिए अब सुरक्षित भोजन, एक स्वस्थ कल के लिए अब सुरक्षित भोजन। कब मनाते हैं? 16 अक्टूबर को। अगला देखते हैं विश्व छात्र दिवस, इंपॉर्टेंट रहेगा, क्यों है तो मैं आपको बताता हूं। विश्व छात्र दिवस को मनाया जाता है 15 अक्टूबर को और इसका थीम रहा है लोगों, ग्रह, समृद्धि और शांति के लिए सीखना। विश्व छात्र दिवस हर साल 15 अक्टूबर को मनाया जाता है। यह दिन भारत के पूर्व राष्ट्रपति स्वर्गीय डॉक्टर APJ Abdul Kalam की जयंती के उपलक्ष्य में मनाया जाता है। इस बात को ध्यान रखिएगा, इसलिए क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है।
अंतर्राष्ट्रीय गरीबी उन्मूलन दिवस कब मनाते हैं इसको? तो ये मनाया जाता है 17 अक्टूबर को और 2021 में इसका थीम रहा है एक साथ आगे बढ़ना, लगातार गरीबी को समाप्त करना, सभी लोगों और हमारे ग्रह का सम्मान करना। ठीक है, चलिए अगला देखते हैं विश्व ऑस्टियोपोरोसिस दिवस। विश्व ऑस्टियोपोरोसिस दिवस ये होता क्या है तो अभी मैं आपको बताता हूं। देखिए पहले आप देखते हैं ये मनाते कब है, तो इसको मनाया जाता है 20 अक्टूबर को। और अब देखिए थीम, देखिए थीम से आप समझ जाएंगे इस दिवस के बारे में। तो इसका थीम रहा है हड्डियों की ताकत की सेवा, हड्डियों की ताकत की सेवा। तो विश्व ऑस्टियोपोरोसिस दिवस प्रतिवर्ष 20 अक्टूबर को मनाया जाता है। इस दिन का उद्देश्य ऑस्टियोपोरोसिस और मेटाबॉलिक हड्डी रोग की रोकथाम, उपचार के बारे में जागरूकता बढ़ाना है। अंतर्राष्ट्रीय हकलाना जागरूकता दिवस, अंतर्राष्ट्रीय हकलाना जागरूकता दिवस देखिए कब मनाया जाता है, तो इसको मनाया जाता है 22 अक्टूबर को और इसका थीम रहा है 2021 में वह परिवर्तन बोले जो आप देखना चाहते हैं, वह परिवर्तन बोले जो आप देखना चाहते हैं। इस दिन का उद्देश्य उन लाखों लोगों के बारे में जन जागरूकता बढ़ाना है जो हकलाते हैं या जिन्हें बोलते समय हकलाने की समस्या होती है। अगला है तिल दिवस यानी कि मोल डे। तो ये मनाया गया है 23 अक्टूबर को। हर साल 23 अक्टूबर को तिल दिवस मनाया जाता है, जो सभी रसायन विज्ञान के प्रति उत्साही लोगों के बीच लोकप्रिय है। ठीक है दोस्तों, अब देखिए इस दिन को एवोग्रेडो की संख्या का स्मरण और सम्मान करने के लिए चिन्हित किया गया है और इसका थीम रहा है डिस्पाइस मोल मी, डिस्पाइस मोल मी। इंपॉर्टेंट है दोस्तों। विश्व पोलियो दिवस यानी कि वर्ल्ड पोलियो डे, तो इसको मनाया जाता है प्रतिवर्ष 24 अक्टूबर को। ठीक है, 24 अक्टूबर को। रोटरी इंटरनेशनल द्वारा इस दिवस की स्थापना जोनास सॉल्क के जन्म के उपलक्ष्य में की गई थी, जिन्होंने पोलियो मेलाइटिस के खिलाफ एक टीका विकसित करने वाली पहली टीम का नेतृत्व किया था। और इस वर्ष यानी कि 2021 का इसका थीम रहा एक वादे पर डिलीवरी यानी कि डिलीवरी ऑन अ प्रॉमिस। अगला है विश्व सोरायसिस दिवस, तो ये मनाया जाता है 29 अक्टूबर को। अब ये है क्या तो मैं अभी आपको बताता हूं। 29 अक्टूबर को मनाते हैं विश्व सोरायसिस दिवस और इसका थीम रहा एकता के लिए कार्रवाई यानी कि यूनिटिंग फॉर एक्शन। सोरायसिस और सोराइटिक अर्थराइटिस से पीड़ित लोगों के लिए जीवन की गुणवत्ता में सुधार के संबंध में जागरूकता पैदा करने के लिए मनाया जाता है। देखिए सोरायसिस एक प्रकार का त्वचा रोग है, ध्यान रखिएगा। सोरायसिस एक प्रकार का त्वचा रोग है जिसके कारण त्वचा की कोशिकाएं 10 गुना तेजी से हो जाती हैं। सोरायसिस के कारण त्वचा पर सफेद सल्क से घिरे उबड़े खाबड़ लाल धब्बे बन जाते हैं।
विश्व शहर दिवस यानी कि वर्ल्ड सिटीज डे, तो ये मनाया जाता है 31 अक्टूबर को। ठीक है, संयुक्त राष्ट्र महासभा ने 31 अक्टूबर को विश्व शहर दिवस के रूप में नामित किया है। यह दिन वैश्विक शहरीकरण में अंतर्राष्ट्रीय समुदाय की रुचि को बढ़ावा देने, अवसरों की पूर्ति के लिए देशों के बीच सहयोग को आगे बढ़ाने का कार्य करता है। और 2021 का इसका थीम रहा है जलवायु लचीलापन के लिए शहरों को अपनाना। जलवायु लचीलापन के लिए शहरों को अपनाना। विश्व नारियल दिवस यानी कि वर्ल्ड कोकोनट डे कब मनाते हैं इसको? तो ये मनाया जाता है 2 सितंबर को। और 2021 का इसका थीम रहा है कोविड-19 महामारी और उससे परे एक सुरक्षित, समावेशी, लचीला और टिकाऊ नारियल समुदाय का निर्माण। ठीक है, ध्यान रखिएगा 2 सितंबर को विश्व नारियल दिवस मनाया जाता है। यह इस उष्ण कटिबंधीय फल को बढ़ावा देने और इसके स्वास्थ्य लाभों के बारे में जागरूकता लाने के लिए मनाया जाता है। अगला देखते हैं अंतर्राष्ट्रीय लोकतंत्र दिवस। अंतर्राष्ट्रीय लोकतंत्र दिवस कब मनाते हैं? तो ये मनाया जाता है 15 सितंबर को। और 2021 का इसका थीम रहा भविष्य के संकटों का सामना करने में लोकतांत्रिक लचीलापन को मजबूत करना। ठीक है, अंतर्राष्ट्रीय लोकतंत्र दिवस 2021 का थीम क्या है? भविष्य के संकटों का सामना करने में लोकतांत्रिक लचीलापन को मजबूत करना। देखिए, यह लोकतंत्र के सिद्धांत को बढ़ावा देने और इसे बनाए रखने में दुनिया भर में लोकतंत्र की स्थिति की समीक्षा करने का अवसर प्रदान करने के महत्व के लिए मनाया जाता है। इंपॉर्टेंट है। बात करते हैं विश्व ओजोन दिवस की। ठीक है, विश्व ओजोन दिवस इसको मनाया जाता है 16 सितंबर को। कब? 16 सितंबर को। और 2021 का इसका थीम रहा है मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल, हमें हमारे भोजन और टीकों को ठंडा रखना। ठीक है, ये इसका थीम रहा Montreal protocol, keeping us our food and vaccine cool. देखिए, विश्व ओजोन दिवस ओजोन परत के क्षरण के बारे में जागरूकता फैलाने के लिए और इसे संरक्षित करने के लिए मनाया जाता है। अगला क्वेश्चन है विश्व रोगी सुरक्षा दिवस। विश्व रोगी सुरक्षा दिवस ये मनाया जाता है 17 सितंबर को। और 2021 का इसका थीम रहा सुरक्षित मातृ एवं नवजात देखभाल। सुरक्षित मातृ एवं नवजात देखभाल, safe maternal and newborn care. रोगी सुरक्षा के लिए वैश्विक जागरूकता पैदा करने और लोगों से स्वास्थ्य सेवाओं को सुरक्षित बनाए रखने के लिए प्रतिबद्धता दिखाने का आग्रह करने के लिए इसको मनाया जाता है। ठीक है, विश्व रोगी सुरक्षा दिवस को। अगला है विश्व बांस दिवस यानी कि वर्ल्ड बैम्बू डे। विश्व बांस दिवस को मनाते कब है? 18 सितंबर को। कब? 18 सितंबर को। और इसका थीम रहा हैशटैग बैम्बू प्लांट, यह समय बैम्बू प्लांट लगाना है। ठीक है, hashtag plant bamboo, it is time to plant bamboo. ठीक है, ध्यान रखिएगा, इंपॉर्टेंट है ये। अगला देखते हैं विश्व जल निगरानी दिवस, वर्ल्ड वाटर मॉनिटरिंग डे, विश्व जल निगरानी दिवस इसे मनाया जाता है 18 सितंबर को। और 2021 का इसका थीम रहा है पानी का महत्व। क्या रहा इसका थीम? पानी का महत्व। अगला है अंतर्राष्ट्रीय तटीय सफाई दिवस। अंतर्राष्ट्रीय तटीय सफाई दिवस, अब ध्यान रखिएगा सितंबर के तीसरे शनिवार को मनाते हैं इसको, सितंबर के तीसरे शनिवार को। और 2021 में से मनाया गया है 18 सितंबर को। और इसका थीम रहा कचरा बिन में रखें समुद्र में नहीं, keep trash in the bin and not in the ocean. अंतर्राष्ट्रीय शांति दिवस। अंतर्राष्ट्रीय शांति दिवस दोस्तों ये मनाया जाता है 21 सितंबर को और 2021 में इसका थीम रहा है एक न्यायसंगत और सतत विश्व के लिए बेहतर पुनर्प्राप्ति। ठीक है, recovering better for an in equitable and sustainable world. अंतर्राष्ट्रीय शांति दिवस कब मनाते हैं? 21 सितंबर को। संयुक्त राष्ट्र महासभा ने इसे 24 घंटे अहिंसा और संघर्ष विराम के माध्यम से शांति के आदर्शों को मजबूत करने के लिए समर्पित दिन के रूप में घोषित किया है। अगला है विश्व Alzheimer day, world Alzheimer day कब मनाते हैं इसको? तो ये मनाया जाता है दोस्तों 21 सितंबर को। कब मनाते हैं? 21 सितंबर को। और इसका थीम रहा 2021 का मनोभ्रंश को जाने अल्जाइमर को जाने। ठीक है, मनोभ्रंश को जाने अल्जाइमर को जाने। इस दिन का उद्देश्य अल्जाइमर रोग और उससे संबंधित मनोभ्रंश के आसपास चलने वाले कलंक के बारे में जागरूकता बढ़ाना है। अंतर्राष्ट्रीय सांकेतिक भाषा दिवस। अंतर्राष्ट्रीय सांकेतिक भाषा दिवस कब मनाया जाता है इसको? तो ये मनाया जाता है 23 सितंबर को मनाया जाता है। और इस वर्ष 2021 का इसका थीम है हमें मानव अधिकारों के लिए हस्ताक्षर करते हैं, हम मानव अधिकारों के लिए हस्ताक्षर करते हैं, we sign for human rights. ठीक है, अच्छा, यह दिन सांकेतिक भाषाओं के बारे में जागरूकता बढ़ाने और सांकेतिक भाषाओं की स्थिति को मजबूत करने के लिए मनाया जाता है। नेक्स्ट है विश्व फार्मासिस्ट दिवस, वर्ल्ड फार्मासिस्ट डे कब मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है 25 सितंबर को। स्वास्थ्य में सुधार में फार्मासिस्ट की भूमिका के बारे में जागरूकता बढ़ाने के लिए इसको मनाया जाता है। और इसका 2021 का थीम रहा फार्मेसी हमेशा आपके स्वास्थ्य के लिए भरोसेमंद, फार्मेसी हमेशा आपके स्वास्थ्य के लिए भरोसेमंद। और इंग्लिश में भी है लिखा है यहाँ पर, pharmacy always trusted for your health. अगला है विश्व पर्यटन दिवस, इंपॉर्टेंट रहता है विश्व पर्यटन दिवस, ये मनाया जाता है 27 सितंबर को। कब? 27 सितंबर को। और इसका 2021 का थीम रहा समावेशी विकास के लिए पर्यटन, समावेशी विकास के लिए पर्यटन, टूरिज्म फॉर इंक्लूसिव ग्रोथ। इस दिन का उद्देश्य अंतर्राष्ट्रीय समुदाय के भीतर पर्यटन की भूमिका के बारे में जागरूकता बढ़ाना है।
विश्व पर्यावरण स्वास्थ्य दिवस, विश्व पर्यावरण स्वास्थ्य दिवस इसको मनाया जाता है दोस्तों 26 सितंबर को। कब? 26 सितंबर को। और इसका 2021 का थीम रहा है वैश्विक सुधार में स्वास्थ्य समुदाय के लिए पर्यावरणीय स्वास्थ्य को प्राथमिकता देना। ठीक है, चलिए अगला है विश्व नदी दिवस। विश्व नदी दिवस, विश्व नदी दिवस तो दोस्तों ध्यान रखिएगा इसको मनाया जाता है सितंबर के चौथे रविवार को। ठीक है, और 2021 में इसको मनाया गया है। कब मनाया गया? 2021 में इसको मनाया गया है 26 सितंबर को। कब मनाया गया? 26 सितंबर को। और इसका 2021 का थीम रहा हमारे समुदाय में जलमार्ग, हमारे समुदाय में जलमार्ग। वर्ल्ड रेबीज डे यानी कि विश्व रेबीज दिवस कब मनाया जाता है? तो इसको मनाते हैं 28 सितंबर को। 28 सितंबर को मनाते हैं। मनुष्य और जानवरों पर रेबीज के प्रभाव के बारे में जागरूकता बढ़ाने और बीमारी को रोकने तथा रेबीज को नियंत्रित करने के प्रयास के बारे में जानकारी देने के लिए इसको मनाया जाता है। ठीक है, और इसका थीम रहा है rabies facts not fear, rabies facts not fear. अगला है विश्व हृदय दिवस यानी कि वर्ल्ड हार्ट डे। विश्व हृदय दिवस कब मनाते हैं? 29 सितंबर को इसको मनाया जाता है। और इसका थीम रहा 2021 का use heart to connect, use heart to connect. देखिए इस दिवस को क्यों मनाते हैं? तो दोस्तों लोगों का ध्यान हृदय रोग और संबंधित स्वास्थ्य समुदाय को आकर्षित करने के लिए इसको मनाया जाता है। अंतर्राष्ट्रीय अनुवाद दिवस, अंतर्राष्ट्रीय अनुवाद दिवस ये मनाया जाता है 30 सितंबर को। कब? 30 सितंबर को इसको मनाया जाता है। और 2021 का इसका थीम रहा है अनुवाद में संयुक्त, united in translation, united in translation. विश्व स्तनपान सप्ताह, देखिए विश्व स्तनपान सप्ताह हर साल अगस्त के पहले सप्ताह में इसको मनाया जाता है। तो इस बार मनाया गया 1 से 7 अगस्त को इसको मनाया जाता है। और इसका थीम रहा 2021 का स्तनपान की रक्षा करें एक साझा जिम्मेदारी, स्तनपान की रक्षा करें एक साझा जिम्मेदारी। हर साल अगस्त के पहले सप्ताह में माताओं और शिशुओं के लिए स्तनपान के महत्व को जागरूकता बढ़ाने के लिए इसे मनाया जाता है। विश्व भर के स्वदेशी लोगों का अंतर्राष्ट्रीय दिवस कब मनाते हैं? तो ये मनाया जाता है 9 अगस्त को। ठीक है, और इस साल यानी कि 2021 का इसका थीम रहा है कोई छूटे ना स्वदेशी लोग और एक नए सामाजिक अनुबंध का आह्वान। ठीक है, चलिए अगला देखते हैं, बात करते हैं अंतर्राष्ट्रीय युवा दिवस की। देखिए राष्ट्रीय युवा दिवस नहीं है ये, राष्ट्रीय युवा दिवस हम कवर कर चुके हैं। अब बात होती है अंतर्राष्ट्रीय युवा दिवस की। तो इसको मनाया जाता है 12 अगस्त को। कब? 12 अगस्त को। और इस वर्ष यानी कि 2021 का इसका थीम रहा है transforming food systems, youth innovation for human and प्लेटिनरी हेल्थ। ठीक है, चलिए नेक्स्ट है विश्व मानवतावादी दिवस। विश्व मानवतावादी दिवस इसे मनाते हैं 19 अगस्त को और इसका 2021 का थीम है हैशटैग the human race. क्या है? Hashtag the human race. देखिए विश्व मानवतावादी दिवस हर साल 19 अगस्त को मानवीय कर्मियों एवं उनकी श्रमिकों को श्रद्धांजलि देने के लिए मनाया जाता है, जिन्होंने मानवीय सेवा करते हुए अपनी जान गंवाई है। विश्व मच्छर दिवस की बात करेंगे, इंपॉर्टेंट है विश्व मच्छर दिवस। तो देखिए 20 अगस्त को मनाया गया है। ये राष्ट्रीय मच्छर दिवस नहीं है, यह है विश्व मच्छर दिवस। तो विश्व मच्छर दिवस मनाया गया है 20 अगस्त को। मलेरिया के कारण और इसे कैसे रोका जाए इसके बारे में जागरूकता बढ़ाने के लिए विश्व मच्छर दिवस 20 अगस्त को मनाते हैं। और इस साल यानी कि 2021 का इसका थीम रहा है जीरो मलेरिया लक्ष्य तक पहुंचना, reaching the zero malaria target, zero malaria लक्ष्य तक पहुंचना। बात करते हैं विश्व जनसंख्या दिवस की। विश्व जनसंख्या दिवस देखिए दोस्तों इंपॉर्टेंट रहता है ये विश्व जनसंख्या दिवस, वर्ल्ड पॉपुलेशन डे कब मनाते हैं? 11 जुलाई को इसको मनाया जाता है। और 2021 का इसका थीम रहा है the impact of COVID-19 pandemic on fertility. ठीक है, देखिए विश्व स्तर पर इसको मनाया जाता है। यह दिन बढ़ती आबादी के प्रभाव और लैंगिक समानता, परिवार नियोजन के महत्व को जागरूकता बढ़ाने के लिए इसको मनाया जाता है। अगला क्वेश्चन है विश्व मस्तिष्क दिवस, वर्ल्ड ब्रेन डे कब मनाते हैं? 22 जुलाई को मनाया जाता है इसको। विश्व मस्तिष्क दिवस 2021 का थीम रहा है stop multiple sclerosis. Stop multiple sclerosis किसका थीम है ये? विश्व मस्तिष्क दिवस का। कब मनाते हैं? 22 जुलाई को इसको मनाया जाता है। देखिए कई जन जागरूकता कार्यक्रम और शैक्षिक और सोशल मीडिया गतिविधियां मल्टीपल स्क्लेरोसिस को रोकने के लिए आंदोलन को बढ़ावा दे रही हैं। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। विश्व hepatitis day, world hepatitis day ये कब मनाते हैं? तो इसको मनाया जाता है 28 जुलाई को। कब? 28 जुलाई को इसको मनाया जाता है। और 2021 का इसका थीम है hepatitis can't wait. Hepatitis can't wait कब मनाते हैं विश्व हेपेटाइटिस दिवस को? 28 जुलाई को। यह दिन वायरल हेपेटाइटिस के बारे में जागरूकता बढ़ाने के लिए मनाया जाता है, जो लीवर की सूजन और लीवर कैंसर सहित कई स्वास्थ्य समस्याओं का कारण बनता है। वैश्विक बाघ दिवस कह लीजिए या फिर इसको आप कह सकते हैं अंतर्राष्ट्रीय बाघ दिवस, दोनों ही सही है। ग्लोबल टाइगर डे या फिर इंटरनेशनल टाइगर डे कब मनाते हैं इसको? 29 जुलाई को मनाया जाता है।
ठीक है, हर साल 29 जुलाई को जंगली बिल्लियों को की घटती आबादी के बारे में जागरूकता बढ़ाने के लिए, संरक्षण के प्रयास को बढ़ाने के लिए इसे मनाया जाता है। और इसका थीम रहा उनका अस्तित्व हमारे हाथों में, उनका अस्तित्व हमारे हाथों में, their survival in is in our hand. अगला क्वेश्चन है मानव तस्करी के विरुद्ध विश्व दिवस, मानव तस्करी के विरुद्ध विश्व दिवस कब मनाते हैं? तो इसको मनाया जाता है 30 जुलाई को। Victims voices leads the way, ठीक है, ये इसका थीम है। हिंदी में कहेंगे पीड़ितों की आवाज आगे बढ़ेगी, पीड़ितों की आवाजें आगे बढ़ेंगी। कब मनाते हैं इसको? 30 जुलाई को। मोस्ट इंपॉर्टेंट है दोस्तों विश्व पर्यावरण दिवस। ठीक है, विश्व पर्यावरण दिवस इसको मनाया जाता है प्रत्येक वर्ष 5 जून को। कब? 5 जून को। इंपॉर्टेंट रहता है, रेलवे के प्रैक्टिस सेट में तो आपको ये बार बार दिखाई देगा और एग्जाम में भी। तो इसका थीम रहा है 2021 का रीइमेजिन रिक्रिएट रीस्टोर। ठीक है, रीइमेजिन रिक्रिएट रीस्टोर। अगला देखते हैं विश्व खाद्य सुरक्षा दिवस यानी कि वर्ल्ड फूड सेफ्टी डे कब मनाते हैं इसको? तो 7 जून को मनाया जाता है विश्व खाद्य सुरक्षा दिवस। और 2021 का इसका थीम रहा स्वस्थ कल के लिए आज का सुरक्षित खाना। ठीक है, save food today for healthy tomorrow. ठीक है, अगला देखते हैं विश्व महासागर दिवस, वर्ल्ड ओशियन डे कब मनाते हैं इसको? तो ये मनाया जाता है 8 जून को मनाते हैं इसको। कब? 8 जून को। और 2021 में इसका थीम रहा है the ocean life and livelihood, the ocean life and livelihood. विश्व महासागर दिवस 2021 का ये थीम है। कब मनाते हैं? 8 जून को। बाल श्रम के खिलाफ विश्व दिवस, बाल श्रम के खिलाफ विश्व दिवस कब मनाया जाता है? 12 जून को। अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन के अनुसार इसको विश्व स्तर पर लगभग 152 मिलियन बच्चे बाल श्रम में लगे हुए हैं दोस्तों। ठीक है, इस याद रखिएगा इस डाटा को। कब मनाते हैं? 12 जून को। और 2021 का इसका थीम रहा है act now and child labour, act now and child labour. अगला देखते हैं अंतर्राष्ट्रीय एल्बिनिज्म जागरूकता दिवस कब मनाते हैं? 13 जून को मनाते हैं इसको, 13 जून को। इसका थीम रहा है 2021 का strength beyond all odds, strength beyond all odds. देखिए याद रखिएगा, दुनिया भर में एल्बिनिज्म से पीड़ित व्यक्तियों के मानवाधिकारों का जश्न मनाने के लिए 13 जून को इसको मनाया जाता है।
विश्व रक्तदाता दिवस इंपॉर्टेंट रहता है, वर्ल्ड ब्लड डोनर डे कब मनाते हैं? 14 जून को मनाया जाता है इसको, ठीक है। और 2021 का इसका थीम रहा give blood and keep the world beating, ठीक है। विश्व रक्तदाता दिवस 2021 का मेजबान देश रोम है, रोम इटली, ठीक है, रोम इटली है, इस बात को ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन है विश्व मरुस्थलीकरण और सूखा रोकथाम दिवस। विश्व मरुस्थलीकरण और सूखा रोकथाम दिवस कब मनाया जाता है? 17 जून को मनाते हैं, इसको ध्यान रखिएगा। और इसका थीम रहा 2021 का restoration land recovery we build back better with healthy land, ठीक है। यह दिन मरुस्थलीकरण और सूखे की उपस्थिति के बारे में जागरूकता बढ़ाने के लिए मनाया जाता है और मरुस्थलीकरण को रोकने के लिए भी इंपॉर्टेंट रहता है दोस्तों। विश्व शरणार्थी दिवस, विश्व शरणार्थी दिवस कब मनाते हैं इसको? इसे मनाया जाता है 20 जून को। और इस साल यानी कि 2021 में इसका थीम रहा है together we heal learn and shine, together we heal learn and shine. दुनिया भर में शरणार्थियों के साहस और शक्ति को सम्मानित करने के लिए 20 जून को विश्व शरणार्थी दिवस मनाया जाता है। संयुक्त राष्ट्र इस दिन को उन शरणार्थियों को सम्मानित करने के लिए मनाते हैं जिन्हें उनके घर से बाहर रहने के लिए मजबूर किया गया है। अगला क्वेश्चन है अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक दिवस। देखिए दोस्तों, ओलंपिक अभी हाल ही में 2021 में संपन्न हुए हैं, तो ये डे आपका इंपॉर्टेंट रहेगा इस बार, ठीक है। तो ये अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक दिवस मनाया जाता है 23 जून को। कब? 23 जून को। और इसका थीम है 23 जून को हैशटैग ओलंपिक डे वर्कआउट के साथ स्वस्थ रहें, मजबूत रहें, सक्रिय रहें। Stay healthy, stay strong, stay active with the hashtag Olympic day workout on 23 June. नशीली दवाओं के दुरुपयोग और अवैध तस्करी के खिलाफ अंतर्राष्ट्रीय दिवस, ठीक है। देखिए लंबा है इसलिए मैंने इसको केवल एक एक पेज पे लिख दिया, ठीक है। नशीली दवाओं के दुरुपयोग और अवैध तस्करी के खिलाफ अंतर्राष्ट्रीय दिवस, इसे कब मनाते हैं? तो ये मनाया जाता है 26 जून को। और इसका 2021 का थीम रहा share facts on drugs save life. क्या है theme? Share facts on drugs save life. सूक्ष्म, संयुक्त नहीं सूक्ष्म, सॉरी सूक्ष्म लघु और मध्यम उद्यम दिवस कब मनाया जाता है? 27 जून को मनाते हैं इसको। और इसका थीम 2021 का क्या है? MSME 2021 एक समावेशी और सतत वसूली की कुंजी। राष्ट्रीय सांख्यिकी दिवस 2021 की बात करेंगे दोस्तों। राष्ट्रीय सांख्यिकी दिवस इसे कब मनाते हैं? तो ये मनाया जाता है 29 जून को। कब मनाया जाता है? 29 जून को। और इसका थीम रहा है 2021 का end hunger, achieve food security and improved nutrition and promote sustainable agriculture.
इंपॉर्टेंट है विश्व प्रेस स्वतंत्रता दिवस, वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम डे, कब मनाते हैं इसको? 3 मई को मनाया जाता है। और इसका 2021 का थीम रहा information as a public good. ठीक है, विश्व प्रेस स्वतंत्रता दिवस हर साल 3 मई को विश्व स्तर पर मनाया जाता है। इसे विश्व प्रेस दिवस के रूप में भी जाना जाता है। यह दिन उन पत्रकारों को श्रद्धांजलि भी देता है जिन्होंने अपनी जान गंवाई है। वे कई बार दुनिया के अलग अलग कोनों में खबर जनता के सामने लाने के लिए अपनी जान जोखिम में डालते हैं। ठीक है, चलिए अगला देखते हैं विश्व अस्थमा दिवस। विश्व अस्थमा दिवस ये मनाया जाता है मई के पहले मंगलवार को और 2021 में इसको मनाया गया 4 मई 2021 को। ठीक है, मई के पहले मंगलवार को मनाते हैं विश्व अस्थमा दिवस और इसे मनाया गया 2021 में 4 मई 2021 को। और इसका थीम रहा अस्थमा की गलत धारणा को उजागर करना। ठीक है, अस्थमा की गलत धारणा को उजागर करना। अगला देखते हैं विश्व हाथ स्वच्छता दिवस। विश्व हाथ स्वच्छता दिवस ये मनाया गया है 5 मई को। ध्यान रखिएगा कोविड-19 के कारण ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट बन जाएगा यहाँ से कि विश्व हाथ स्वच्छता दिवस कब मनाते हैं या फिर इसका थीम क्या है। तो ठीक है, 5 मई को मनाते हैं विश्व हाथ स्वच्छता दिवस और इस साल 2021 का थीम रहा seconds save lives clean your hands. ठीक है, seconds save lives clean your hands. देखिए, विश्व स्वास्थ्य संगठन द्वारा विश्व भर में लोगों के बीच जागरूकता बढ़ाने के लिए कई गंभीर संक्रमण को दूर करने में हाथ की स्वच्छता के बारे में जागरूकता बढ़ाने के लिए इसको मनाया जाता है। International day of the midwives. ठीक है, देखिए बहुत से दिवस तो ऐसे होते हैं जिनको हम रट लेते हैं कि भाई इंटरनेशनल डे ऑफ मिडवाइफ्स, अब इसका मतलब क्या है, किस लिए मनाया जाता है, ये नहीं पता है तो आपको ये डेट भी याद नहीं होगी और ना ही थीम याद रहेगा इसका। ठीक है, तो मैं आपको हर डे पर बता रहा हूं कि इसको क्यों मनाते हैं, इस बात को ध्यान रखिएगा और याद भी कीजिएगा। हर दिवस के ऊपर मैं आपको बता रहा हूं क्यों मनाते हैं, इस बात को भी याद रखिएगा। तो international day of the midwives ये मनाया जाता है 5 मई को। ठीक है, और इसका 2021 का थीम रहा है follow the data invest in midwives. ठीक है, देखिए अब क्यों मनाते हैं, तो यह दिन मिडवाइफ्स के काम को समर्पित है और माताओं एवं उनके नवजात शिशुओं को प्रदान की जाने वाली आवश्यक देखभाल के लिए मिडवाइफ्स की स्थिति के बारे में जागरूकता बढ़ाने के लिए इसको मनाया जाता है। अगला देखते हैं अंतर्राष्ट्रीय नर्स दिवस। अंतर्राष्ट्रीय नर्स दिवस ये मनाया जाता है आपका 12 मई को। कब? 12 मई को मनाया जाता है और इसका 2021 का थीम रहा है दोस्तों nurse a voice to lead a vision for future health care. क्या रहा? Nurse a voice to lead a vision for future health care. अब देखिए कुछ दिवस तो ऐसे हैं जहां आपको बताने की आवश्यकता नहीं है कि भाई नर्स दिवस क्यों मनाते हैं, लेकिन कुछ शब्द, कुछ डे ऐसे हैं जहां पर आपको जानना जरूरी है कि क्यों मनाया जाता है, ठीक है ना। जैसे कि पर्यावरण दिवस है, यहाँ आप किसी को बताने की आवश्यकता नहीं है कि पर्यावरण दिवस कब मनाते हैं और क्यों मनाते हैं, ठीक है। चलिए अगला देखते हैं, अंतर्राष्ट्रीय परिवार दिवस। अंतर्राष्ट्रीय परिवार दिवस इसको मनाया जाता है 15 मई को। कब? 15 मई को मनाते हैं अंतर्राष्ट्रीय परिवार दिवस। और 2021 का इसका थीम रहा परिवार और नई तकनीक, फैमिलीज एंड न्यू टेक्नोलॉजीज, ठीक है। परिवार और नई तकनीक, फैमिलीज एंड न्यू टेक्नोलॉजीज, ठीक है। देखिए याद रखिएगा दोस्तों, 15 मई को अंतर्राष्ट्रीय परिवार दिवस मनाया जाता है। यह दिन परिवार से संबंधित मुद्दों के बारे में जागरूकता को बढ़ाने और परिवार को प्रभावित करने वाली सामाजिक आर्थिक प्रक्रियाओं के ज्ञान को बढ़ाने के लिए इसको मनाया जाता है। चलिए बात करते हैं विश्व दूरसंचार और सूचना सामाजिक दिवस की, ठीक है। तो इसको मनाया जाता है 17 मई को और इसका थीम रहा 2021 का चुनौतीपूर्ण समय में डिजिटल परिवर्तन को तेज करना, ठीक है। एक्सेलरेटिंग डिजिटल, देखिए दो बार लिख दिया है डिजिटल, ठीक है, एक ही बार होना चाहिए, एल एस एस दो बार है, इसको एक बार पढ़िए आप, accelerating digital transformation in challenging times. विश्व उच्च रक्तचाप दिवस, विश्व उच्च रक्तचाप दिवस यानी कि वर्ल्ड हाइपरटेंशन डे कब मनाते हैं? 17 मई को मनाया जाता है इसको, ठीक है। और 2021 का इसका थीम रहा है अपने रक्तचाप को सटीक रूप से मापना, इसे नियंत्रित करना, लंबे समय तक जीवित रहना, ठीक है। Measure your blood pressure accurately, control it, live longer. अंतर्राष्ट्रीय संग्रहालय दिवस, बात है अंतर्राष्ट्रीय संग्रहालय दिवस की, तो ये मनाया जाता है 18 मई को। कब? 18 मई को मनाया जाता है। और इसका थीम रहा है 2021 का संग्रहालयों का भविष्य, पुनर्प्राप्ति और पुनर्वलोकन, ठीक है। संग्रहालय का भविष्य, पुनर्प्राप्ति और पुनर्वलोकन, सॉरी पुनर्कल्पना, सॉरी पुनर्कल्पना लिखा है यहाँ पर, ठीक है, पुनर्प्राप्ति और पुनर्कल्पना, संग्रहालयों का भविष्य, पुनर्प्राप्ति और पुनर्कल्पना। विश्व मधुमक्खी दिवस यानी कि वर्ल्ड बी डे कब मनाते हैं इसको? तो ये मनाया जाता है 20 मई को मनाया जाता है। और इस साल 2021 में इसका थीम रहा be engaged, build back better for bees, ठीक है। चलिए अगला है अंतर्राष्ट्रीय जैव विविधता दिवस। अंतर्राष्ट्रीय जैव विविधता दिवस को मनाया जाता है 22 मई को और इसका थीम रहा 2021 का हम समाधान का हिस्सा हैं, we are part of the solution.
कुछ मानवीय गतिविधियों के कारण जैविक विविधता में उल्लेखनीय कमी के मुद्दे के बारे में जागरूकता बढ़ाने के लिए संयुक्त राष्ट्र हर साल 22 मई को इसे मनाता है। विश्व कछुआ दिवस ये मनाया जाता है आपका 23 मई को। ठीक है, विश्व कछुआ दिवस कब मनाते हैं? 23 मई को। और 2021 का इसका थीम रहा है टर्टल्स रॉक। क्या रहा? Turtle rock, turtles rock. अगला है विश्व पाचन स्वास्थ्य दिवस। विश्व पाचन स्वास्थ्य दिवस ये मनाया जाता है 29 मई को। कब मनाते हैं इसको? 29 मई को मनाया जाता है। और इसका थीम है दोस्तों 2021 का ओबेसिटी एंड ऑनगोइंग पेंडेमिक। क्या? Obesity and ongoing pandemic. अगला देखते हैं, इंपॉर्टेंट रहता है विश्व तंबाकू निषेध दिवस। ठीक है, वर्ल्ड नो तंबाकू डे। ठीक है, विश्व तंबाकू निषेध दिवस ये मनाया जाता है 31 मई को। इंपॉर्टेंट रहता है एग्जाम के पर्पज से। और इसका थीम रहा 2021 का छोड़ने के लिए, इसका थीम रहा 2021 का छोड़ने के लिए प्रतिबद्ध, छोड़ने के लिए प्रतिबद्ध, यानी कि कमिट टू क्विट। बात करते हैं अंतर्राष्ट्रीय बाल पुस्तक दिवस यानी कि इंटरनेशनल चिल्ड्रंस बुक डे। कब मनाते हैं इसको? तो 2 अप्रैल को मनाया जाता है इसको। ठीक है, 2021 का इसका थीम रहा है the music of words, the music of words. देखिए इसका आयोजन एक अंतर्राष्ट्रीय गैर लाभकारी संगठन जिसका नाम है International Board on Books for Young People द्वारा पढ़ने के प्रति प्यार को प्रेरित और बच्चों की पुस्तक पर ध्यान देने के लिए इसको मनाया जाता है 2 अप्रैल को। अगला क्वेश्चन देखते हैं, विश्व स्वास्थ्य दिवस इंपॉर्टेंट रहता है, वर्ल्ड हेल्थ डे ये मनाया जाता है 7 अप्रैल को। कब? 7 अप्रैल को। और इस साल 2021 का इसका थीम रहा सभी के लिए एक स्वच्छ स्वस्थ दुनिया का निर्माण। विश्व स्वास्थ्य दिवस 7 अप्रैल को मनाते हैं और 2021 में इसका थीम रहा सभी के लिए एक स्वच्छ स्वस्थ दुनिया का निर्माण। दोस्तों ध्यान रखिएगा, इसको WHO के द्वारा मनाया जाता है। किसके द्वारा? एग्जाम में पूछ लेता है, WHO के द्वारा, यानी कि वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा। अगला क्वेश्चन है, विश्व हीमोफीलिया दिवस कब मनाते हैं? तो देखिए विश्व हीमोफीलिया दिवस ये मनाया जाता है 17 अप्रैल को। विश्व हीमोफीलिया दिवस 17 अप्रैल को मनाते हैं और इसका 2021 का थीम रहा है परिवर्तन के अनुकूल एक नई दुनिया में निरंतर देखभाल। ठीक है, परिवर्तन के अनुकूल एक नई दुनिया में निरंतर देखभाल, adapting to change sustaining care in a new world. देखिए विश्व हीमोफीलिया दिवस, यह दिन हीमोफीलिया और अन्य रक्त स्राव विकारों के लिए जागरूकता बढ़ाने के लिए मनाया जाता है।
विश्व धरोहर दिवस, देखिए विश्व धरोहर दिवस कह लीजिए या फिर आप इसको बोल सकते हैं विश्व विरासत दिवस, ठीक है, वर्ल्ड हेरिटेज डे कब मनाया जाता है? इसको मनाते हैं 18 अप्रैल को। इंपॉर्टेंट रहता है, ध्यान रखिएगा। और 2021 का इसका थीम रहा complex past diverse future, ठीक है। देखिए यह दिवस हमारे आसपास दिखाई देने वाली सांस्कृतिक विरासत के बारे में जागरूकता बढ़ाने के लिए मनाया जाता है। अगला क्वेश्चन इंपॉर्टेंट रहता है, पृथ्वी दिवस यानी कि अर्थ डे, इसको अंतर्राष्ट्रीय मातृ पृथ्वी दिवस भी कहते हैं, ध्यान रखिएगा इस बात का, ठीक है। तो पृथ्वी दिवस ये मनाया जाता है आपका 22 अप्रैल को। कब? 22 अप्रैल को। और 2021 का इसका थीम रहा है रीस्टोर our अर्थ। क्या रहा? Restore our earth. देखिए हर साल 22 अप्रैल को विश्व स्तर पर इसको मनाते हैं। पूरे विश्व में पृथ्वी को बेहतर बनाने के बारे में जागरूकता फैलाने के लिए इसको मनाया जाता है। नेक्स्ट है विश्व पशु चिकित्सा दिवस। विश्व पशु चिकित्सा दिवस तो देखिए दोस्तों अप्रैल महीने के चौथे शनिवार को इसे मनाया जाता है और 2021 में इसको मनाया गया है 24 अप्रैल को। और इसका थीम रहा कोविड-19 संकट पर पशु चिकित्सा प्रतिक्रिया। अगला देखते हैं अंतर्राष्ट्रीय नृत्य दिवस यानी कि इंटरनेशनल डांस डे, ठीक है। अंतर्राष्ट्रीय नृत्य दिवस यानी कि इंटरनेशनल डांस डे ये मनाया जाता है 29 अप्रैल को। कब? 29 अप्रैल को। और इसका थीम रहा नृत्य का उद्देश्य यानी कि पर्पस ऑफ डांस, ठीक है। थीम क्या है? नृत्य का उद्देश्य और इंग्लिश में है पर्पस ऑफ डांस। शून्य भेदभाव दिवस, शून्य भेदभाव दिवस दोस्तों इसको कब मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है 1 मार्च को, ठीक है। और इस साल 2021 का शून्य भेदभाव दिवस का थीम रहा है एंड इनइक्वालिटीज, एंड इनइक्वालिटीज। देखिए संयुक्त राष्ट्र और अन्य अंतर्राष्ट्रीय संगठनों द्वारा हर साल 1 मार्च को विश्व स्तर पर शून्य भेदभाव दिवस को मनाया जाता है। शून्य भेदभाव दिवस सभी के अधिकारों को प्रोत्साहित करने और उन्हें चिन्हित करने के लिए मनाया जाता है। अगला देखते हैं विश्व सुनवाई दिवस यानी कि वर्ल्ड हियरिंग डे। विश्व सुनवाई दिवस यानी कि वर्ल्ड हियरिंग डे कब मनाया जाता है? 3 मार्च को मनाया जाता है। और इस साल 2021 का इसका थीम रहा hearing care for all screen rehabilitated communicate, ठीक है। देखिए हर साल 3 मार्च को दुनिया भर में विश्व सुनवाई दिवस यानी कि वर्ल्ड हियरिंग डे बहरापन और सुनने में होने वाली परेशानी को रोकने के बारे में जागरूकता बढ़ाने के लिए इसको मनाया जाता है। नेक्स्ट है आपका राष्ट्रीय सुरक्षा दिवस यानी कि नेशनल सेफ्टी डे। राष्ट्रीय सुरक्षा दिवस को दोस्तों मनाया जाता है 4 मार्च को और इस साल 2021 का थीम रहा है सड़क सुरक्षा। क्या रहा है? सड़क सुरक्षा यानी कि रोड सेफ्टी। भारत के राष्ट्रीय सुरक्षा परिषद द्वारा हर साल 4 मार्च को राष्ट्रीय सुरक्षा दिवस के रूप में मनाया जाता है। 2021 में हम 50वां राष्ट्रीय सुरक्षा दिवस मना रहे हैं, इस बात को ध्यान रखिएगा, ये फैक्ट है इंपॉर्टेंट। 2021 में हम 50वां राष्ट्रीय सुरक्षा दिवस मना रहे हैं, ये क्वेश्चन आपसे एग्जाम में पूछा जा सकता है। ठीक है, राष्ट्रीय सुरक्षा दिवस 4 मार्च और इसका थीम रहा सड़क सुरक्षा यानी कि रोड सेफ्टी। इंपॉर्टेंट है दोस्तों। अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस यानी कि इंटरनेशनल वुमेन डे कब मनाया जाता है? 8 मार्च को। ठीक है, 8 मार्च को। और इसका थीम इस साल इंपॉर्टेंट रहेगा दोस्तों। देखिए जहां पर आपको जिस थीम में कोविड-19 वर्ड देखने को मिले तो ध्यान रखिएगा वो शब्द इंपॉर्टेंट है, वो थीम इंपॉर्टेंट है। और अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस 2021 का थीम है women in leadership achieving an equal future in COVID-19 world. ठीक है, अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस हर साल 8 मार्च को विश्व में दुनिया भर में मनाया जाता है। यह दिन महिलाओं की सामाजिक, आर्थिक, सांस्कृतिक और राजनीतिक उपलब्धियों को चिन्हित करने के लिए मनाया जाता है। अगला है आपका विश्व किडनी डे। विश्व किडनी डे, अब देखिए याद रखिएगा, इसको मार्च के दूसरे गुरुवार को मनाया जाता है। मार्च महीने के दूसरे गुरुवार को मनाया जाता है विश्व किडनी डे। और इस वर्ष यानी कि 2021 में इसको मनाया गया है 11 मार्च को। कब? 11 मार्च को। और विश्व किडनी दिवस 2021 का थीम रहा living well with kidney disease, living well with kidney disease. अगला है विश्व उपभोक्ता दिवस, विश्व उपभोक्ता अधिकार दिवस, सॉरी अधिकार दिवस है, विश्व उपभोक्ता अधिकार दिवस, इसको मनाया जाता है 15 मार्च को। कब? 15 मार्च को। और 2021 का इसका थीम रहा है tackling plastic pollution, tackling plastic pollution. ध्यान से सुनिए, प्रत्येक वर्ष 15 मार्च को उपभोक्ताओं के अधिकार और उनकी आवश्यकताओं के बारे में जागरूकता फैलाने के लिए विश्व उपभोक्ता अधिकार दिवस मनाया जाता है। और इसका थीम क्या रहा 2021 का? Tackling plastic pollution. वैश्विक पुनर्वर्तन दिवस, वैश्विक पुनर्वर्तन दिवस ग्लोबल रिसाइकलिंग डे, इसको मनाया जाता है 18 मार्च को। कब? 18 मार्च को। क्यों मनाते हैं मैं अभी आपको बताऊंगा, फिलहाल पहले हम देखेंगे इसका थीम। तो देखिए 2021 का थीम रहा है रिसाइकलिंग हीरोज, रिसाइकलिंग हीरोज। ठीक है, हमारे प्राकृतिक संसाधनों का जिस तेजी से उपयोग किया जा रहा है उसके बारे में आम लोगों में जागरूकता पैदा करने के लिए वैश्विक पुनर्वर्तन दिवस यानी कि ग्लोबल रिसाइकलिंग डे मनाया जाता है 18 मार्च को। देखिए अगला ये जो फैक्ट है, सॉरी डे है, इंपॉर्टेंट रहता है, विश्व गौरैया दिवस। ठीक है, विश्व गौरैया दिवस इसको मनाया जाता है 20 मार्च को। और 2021 का विश्व गौरैया दिवस का थीम है I love गौरैया। ठीक है, I love गौरैया। देखिए हाउस स्पैरो और अन्य आम पक्षियों को शहरी वातावरण और उनकी आबादी के लिए खतरों के बारे में जागरूकता बढ़ाने के लिए विश्व गौरैया दिवस मनाया जाता है। अगला देखते हैं अंतर्राष्ट्रीय प्रसन्नता दिवस यानी कि इंटरनेशनल डे और डे ऑफ हैप्पीनेस, ठीक है। अंतर्राष्ट्रीय प्रसन्नता दिवस इसको मनाया जाता है 20 मार्च को। कब? 20 मार्च को। और 2021 में अंतर्राष्ट्रीय प्रसन्नता दिवस का थीम रहा है शांत रहें, समझदार बने, दयालु हो। शांत रहें, समझदार बने, दयालु हो। अंतर्राष्ट्रीय प्रसन्नता दिवस दुनिया भर में सभी मनुष्यों के लिए एक मौलिक मानव अधिकार के रूप में प्रसन्नता को बढ़ावा देने के लिए मनाया जाता है। विश्व मुख स्वास्थ्य दिवस, विश्व मुख स्वास्थ्य दिवस इसे कब मनाया जाता है? तो इसको मनाया जाता है 20 मार्च को। कब? 20 मार्च को। और 2021 का इसका थीम रहा है be proud of your mouth, be proud of your mouth. विश्व मुख स्वास्थ्य दिवस हर साल 20 मार्च को मनाया जाता है। यह अच्छे मुख स्वास्थ्य के लाभ को उजागर करने और रोगों के बारे में जागरूकता बनाए रखने के लिए इसको मनाया जाता है। अगला देखते हैं विश्व डाउन सिंड्रोम दिवस। विश्व डाउन सिंड्रोम दिवस इसको मनाया जाता है 21 मार्च को। कब? 21 मार्च को। और 2021 का इसका थीम रहा है बी डिसाइड, बी डिसाइड। अगला देख लेते हैं नस्लीय भेदभाव के उन्मूलन के लिए अंतर्राष्ट्रीय दिवस। इंग्लिश में भी मैंने नीचे लिख रखा है, ठीक है, लंबा है थोड़ा नाम इसलिए मैंने इसको सीधा लिख दिया, ठीक है। नस्लीय भेदभाव के उन्मूलन के लिए अंतर्राष्ट्रीय दिवस इसको कब मनाया गया? 21 मार्च को, ठीक है, 21 मार्च को। और 2021 का इसका थीम क्या रहा? इसका थीम था जातिवाद के खिलाफ खड़े युवा, ठीक है, जातिवाद के खिलाफ खड़े युवा। नस्लीय भेदभाव के नकारात्मक परिणामों के बारे में लोगों को याद दिलाने के लिए 21 मार्च को प्रतिवर्ष नस्लीय भेदभाव के उन्मूलन के अंतर्राष्ट्रीय दिवस के रूप में मनाया जाता है। विश्व मौसम विज्ञान दिवस इंपॉर्टेंट रहता है दोस्तों, वर्ल्ड मेट्रोलॉजिकल डे, ठीक है, विश्व मौसम विज्ञान दिवस ये मनाया जाता है 23 मार्च को, ठीक है। और इसका थीम रहा है 2021 का महासागर हमारी जलवायु और मौसम, यानी कि the ocean our climate and weather. देखिए विश्व मौसम विज्ञान दिवस 23 मार्च 1950 को विश्व मौसम विज्ञान संगठन की स्थापना की तिथि के उपलक्ष्य में हर साल 23 मार्च को मनाया जाता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं अर्थ our day, ठीक है, यह है आपका अर्थ our day. ध्यान रखिएगा मार्च महीने के आखिरी शनिवार को मनाया जाता है इसको, और 2021 में इसको मनाया गया है 27 मार्च को, ठीक है, 27 मार्च को। और अर्थ our day 2021 का थीम रहा है पृथ्वी को बचाने के लिए जलवायु परिवर्तन, पृथ्वी को बचाने के लिए जलवायु परिवर्तन, यानी कि climate change to save earth.
देखिए, हर साल अर्थ आवर को जलवायु परिवर्तन के खिलाफ लड़ाई और एक बेहतर ग्रह के प्रति प्रतिबद्धता के समर्थन के लिए मार्च महीने के आखिरी शनिवार को दुनिया भर में इसको मनाया जाता है। विश्व वेटलैंड्स डे यानी कि वर्ल्ड वेटलैंड्स डे कब मनाया जाता है इसको? तो दोस्तों 2 फरवरी को मनाया जाता है, ठीक है। और इसका 2021 का थीम रहा है वेटलैंड्स एंड वाटर। आप ध्यान से सुनिए, हर साल 2 फरवरी को विश्व स्तर पर विश्व वेटलैंड्स दिवस मनाया जाता है। इस दिन को मनाए जाने का उद्देश्य लोगों को पृथ्वी के लिए आर्द्र भूमि यानी कि वेटलैंड्स द्वारा निभाई जाने वाली महत्वपूर्ण भूमिका के बारे में जागरूकता बढ़ाने के लिए इसको मनाया जाता है। विश्व कैंसर दिवस, देखिए विश्व कैंसर दिवस इसको जागरूकता बनाने के लिए कब मनाया जाता है? 4 फरवरी को। कब? 4 फरवरी को। अब याद रखिएगा दोस्तों, 2019 से लेकर 2021 तक यानी कि 3 वर्ष के लिए विश्व कैंसर दिवस का थीम है I am and I will. क्या है? I am and I will. विश्व कैंसर दिवस Union for International Cancer Control द्वारा प्रतिवर्ष 4 फरवरी को मनाया जाता है। बात करते हैं विश्व दलहन दिवस की यानी कि वर्ल्ड पल्सेस डे, ठीक है। विश्व दलहन दिवस इसको मनाया जाता है 10 फरवरी को, ठीक है, 10 फरवरी। और इसका थीम रहा है 2021 का nutrition seeds for a sustainable future. संयुक्त राष्ट्र द्वारा हर साल 10 फरवरी को विश्व स्तर पर विश्व दलहन दिवस के रूप में मनाया जाता है। यह दिन संयुक्त राष्ट्र के खाद्य और कृषि संगठन द्वारा वैश्विक भोजन के रूप में दालों जैसे कि सूखी बीन्स, दाल, सूखी मटर, छोले के महत्व को चिन्हित करने के लिए मनाया जाता है। बात करते हैं विश्व रेडियो दिवस की। तो विश्व रेडियो दिवस इसको हर साल मनाया जाता है 13 फरवरी को। कब? 13 फरवरी को। और 2021 का इसका थीम रहा है new world new radio, new world new radio. बात करते हैं सामाजिक न्याय का विश्व दिवस। सामाजिक न्याय का विश्व दिवस world day of social justice कब मनाया जाता है? इसको मनाया जाता है 20 फरवरी को। कब? 20 फरवरी को। और देखिए यहाँ पर मैंने थीम हिंदी और इंग्लिश दोनों में लिख रखा है, ठीक है। तो हिंदी में है डिजिटल अर्थव्यवस्था में सामाजिक न्याय के लिए आह्वान, a call for social justice in the digital economy, ठीक है। अब देखिए विश्व सामाजिक न्याय दिवस पूरे विश्व में प्रतिवर्ष 20 फरवरी को मनाया जाता है।
बात करते हैं अंतर्राष्ट्रीय मातृभाषा दिवस की। अंतर्राष्ट्रीय मातृभाषा दिवस इसको मनाया जाता है 21 फरवरी को और इसका थीम रहा है 2021 का शिक्षा और समाज में समावेश के लिए बहुभाषावाद को बढ़ावा देना। देखिए हिंदी इंग्लिश दोनों में मैंने आपको लिख रखे हैं, जो हिंदी मीडियम के बच्चे वो हिंदी में इसको पढ़ सकते हैं, इंग्लिश मीडियम बच्चों के लिए यहाँ पर इंग्लिश में मैंने लिख रखा है। अगला देखते हैं विश्व चिंतन दिवस। विश्व चिंतन दिवस यानी कि वर्ल्ड थिंकिंग डे, इसको कब मनाया जाता है? तो दोस्तों 22 फरवरी को मनाया जाता है विश्व चिंतन दिवस। और 2021 का इसका थीम रहा है शांति स्थापना यानी कि पीस बिल्डिंग। ठीक है, देखिए विश्व चिंतन दिवस जिसे मूल रूप से चिंतन दिवस के रूप में जाना जाता है, दुनिया भर में सभी गर्ल स्काउट, गर्ल गाइड्स और अन्य गर्ल ग्रुप द्वारा प्रतिवर्ष 22 फरवरी को मनाया जाता है। यह दिन दुनिया भर के भाई बहनों के बारे में विचार करने, उनकी चिंताओं को दूर करने और मार्गदर्शन करने के सही अर्थ को समझाने के लिए मनाया जाता है। देखिए इंपॉर्टेंट है ये, क्यों है इंपॉर्टेंट राष्ट्रीय प्रोटीन दिवस, तो मैं अभी आपको बताता हूं। देखिए पहले हम देखते हैं राष्ट्रीय प्रोटीन दिवस, इसे मनाया जाता है प्रतिवर्ष 27 फरवरी को। कब? 27 फरवरी को। और 2021 का इसका थीम रहा है पावरिंग विथ प्लांट प्रोटीन। ठीक है दोस्तों, अब देखिए याद रखिएगा राष्ट्रीय प्रोटीन दिवस पहली बार कब मनाया गया था? तो इसको पहली बार सन 2020 में मनाया गया था, यानी कि 2020 में इसकी शुरुआत की गई थी। यहाँ से क्वेश्चन पूछ सकता है कि राष्ट्रीय प्रोटीन दिवस की शुरुआत कब हुई थी, तो 2020 में, और इस साल 2021 में इसको दूसरी बार मनाया जा रहा है। ठीक है, चलिए अगला देखते हैं, मोस्ट इंपॉर्टेंट रहता है एग्जाम के लिए राष्ट्रीय विज्ञान दिवस। राष्ट्रीय विज्ञान दिवस की बात करेंगे तो ये मनाया जाता है 28 फरवरी को। कब? 28 फरवरी को। और इसका 2021 का थीम है future of STI impact on education, skills and work. ठीक है, ध्यान रखिएगा इस दिन सर CV Raman के रमन प्रभाव की खोज की घोषणा की गई थी, जिसके लिए उन्हें 1930 में नोबेल पुरस्कार भी दिया गया था। भारत सरकार 1986 में 28 फरवरी को राष्ट्रीय विज्ञान दिवस के रूप में नामित किया था इसको। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। चलिए देखते हैं जनवरी महीने से बनने वाले most important days and themes को। तो पहले हम बात करेंगे प्रवासी भारतीय दिवस की। किसकी? प्रवासी भारतीय दिवस की। तो दोस्तों याद रखिएगा इसको 9 जनवरी को मनाया जाता है। कब मनाया जाता है? 9 जनवरी को मनाया जाता है। और इसका 2021 का थीम्स रहा है भारत को आत्मनिर्भर बनाने में योगदान देना, इंग्लिश में कंट्रीब्यूटिंग टू आत्मनिर्भर भारत। अब देखिए ध्यान से सुनिएगा, द्विवार्षिक रूप से इसको मनाया जाता है 9 जनवरी को भारत के विकास में विदेशी भारतीय समुदाय के योगदान को चिन्हित करने के लिए। अगला देखते हैं अगला है आपके सामने इंपॉर्टेंट रहता है राष्ट्रीय युवा दिवस यानी कि नेशनल यूथ डे कब मनाया जाता है? तो इसको मनाया जाता है 12 जनवरी को। कब मनाया जाता है? 12 जनवरी को। और इस साल इसका थीम रहा challenging youth power for nation building. ठीक है, challenging youth power for nation building. देखिए हर साल 12 जनवरी को स्वामी विवेकानंद की जयंती के उपलक्ष्य में भारत में राष्ट्रीय युवा दिवस मनाया जाता है। अब बात करते हैं राष्ट्रीय मतदाता दिवस की। ठीक है, यानी कि नेशनल वोटर्स डे कब मनाया जाता है इसको भारत में? तो ये मनाया जाता है 25 जनवरी को। राष्ट्रीय मतदाता दिवस कब मनाते हैं? 25 जनवरी को। और इस साल इसका थीम रहा है आपका making our voters empowered, vigilant, safe and informed. ठीक है, और हिंदी में है मतदाताओं को सशक्त बनाना, सॉरी मतदाताओं को सशक्त, सतर्क, सुरक्षित और जानकार बनाना। मैंने हिंदी इंग्लिश दोनों के लिखकर रखे हैं यहाँ पर। ठीक है, चलिए अगला है अंतर्राष्ट्रीय सीमा शुल्क दिवस। अंतर्राष्ट्रीय सीमा शुल्क दिवस इसे कब मनाया गया? तो इसे मनाया गया है 26 जनवरी को। कब? 26 जनवरी को। तो इसका थीम रहा customs bolstering recovery renewal and resilience. ठीक है, अब देखिए यह दिन कस्टम अधिकारियों और एजेंसियों को की भूमिका को पहचान देने के लिए मनाया जाता है। क्या कहते हैं इसको? अंतर्राष्ट्रीय सीमा शुल्क दिवस। कब? 26 जनवरी को। अंतर्राष्ट्रीय प्रलय स्मरण दिवस की बात करेंगे। देखिए इसको दोस्तों अंतर्राष्ट्रीय प्रलय स्मरण दिवस भी कहते हैं और एग्जाम में इस प्रकार भी पूछा जाता है कि होलोकॉस्ट के पीड़ितों की याद में अंतर्राष्ट्रीय दिवस कब मनाया जाता है? तो उसको मनाया जाता है 27 जनवरी को मनाया जाता है। और इसका इस बार का थीम रहा है आपका, थीम है आपका facing the aftermath recovery and reconstitution after the Holocaust. ठीक है, देखिए ध्यान से सुनिएगा इसके बारे में। द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान हुई प्रलय की त्रासदी की वर्षगांठ के लिए 2006 से प्रतिवर्ष 27 जनवरी को होलोकॉस्ट के पीड़ितों की याद में अंतर्राष्ट्रीय प्रलय स्मरण दिवस मनाया जाता है। अब बात करेंगे दोस्तों विश्व कुष्ठ रोग दिवस की। इंपॉर्टेंट है वर्ल्ड लेप्रोसी डे। अब ध्यान रखिएगा, बहुत से बच्चे यहाँ कंफ्यूज रहते हैं भाई कि इसको 30 जनवरी को मनाएं या फिर 31 को या फिर 29 को। तो ध्यान रखिएगा जनवरी के अंतिम रविवार को इसको मनाया जाता है और 2021 में इसे मनाया गया 31 जनवरी को। और इसका थीम रहा beat leprosy and stigma and advocate for mental well being. देखिए दुनिया भर में हर साल जनवरी के अंतिम रविवार को विश्व कुष्ठ रोग के रूप में मनाया जाता है। दोस्तों आज का वीडियो यहीं एंड होता है। उम्मीद करता हूं आपको सभी क्वेश्चन अच्छे लगे होंगे, समझ आए होंगे। पूरा वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। जल्द मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ।